नमस्कार दोस्तों, और कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे और खुश होंगे, मस्त होंगे और गर्मी का एंजॉय कर रहे होंगे। गर्मी तो भाई काफ़ी ज़्यादा पड़ रही है, एंजॉय क्या समझो, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। लाइट अगर ज़रा से भी देर चली जाए तो बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगती है। और ये शाम के बज रहे हैं लगभग के साढ़े पाँच या साढ़े पाँच पौने छः बजने वाला है। और मैंने सोचा कि बाल बांध लेते हैं, तो मैं बाल बांध रही थी और उधर सारा भी घर गंदा गंदा पड़ा है। और मम्मी जो है, और जो छोटी वाली खटिया होता है, खटोला जिसको बोलते हैं, खटोले पे जो है आम रख रही हैं पकाने के लिए और क्रेट में लग चुका था। तो और अचार वगैरह आप लोगों ने देखा था कि हमने काट ही लिया है इस इसके पहले वाले ब्लॉग में। तो ये आम रखने के लिए नीचे मम्मी डालेंगी, एक पल्ली है, पल्ली पे साड़ी चढ़ी हुई है, उसको नीचे डाल देंगी और फिर उस पर आम एक एक करके पूरा घेर देंगी, पूरा डिज़ाइन से पूरा आम जो है उस पर जब गिर जाएगा तो उसमें एक या दो पैकेट कार्बेट के रख देंगी। छोटी छोटी सी पुड़िया आती हैं, उनको भिगो कर जो है रखना पड़ता है और भिगोने के बाद फिर उसमें तो वो पकने लगेंगी, उसके ऊपर हम लोग इसको ढक देंगे। और तब तक जो आम में थोड़ा सा भी दाग या नीचे गिर जाता उस टाइप का होता था, उसको मम्मी इस तसले में निकाल रही हैं, जो कि मेरे पड़े पड़ोस में ग्रीन ग्रीन रखा है, उसमें जो थोड़ा दाग वाला आम है उसको निकाल के रख देंगी और सारे आम उसी पे घेर रही हैं। और इधर मेरे बाल बंद भी चुके थे, मैं रिबर बैंड ढूंढ रही हूँ और तब तक के शाम ढलने को थी, गर्मी काफ़ी ज़्यादा थी और पता नहीं मेरे हाथ में क्या हो गया है, और छोटी वाली उंगली में उसमें अगर ज़रा सा भी कुछ लग जाता है तो बहुत तेज़ <clears throat> चोट लग जाती है। तो ये मैंने रिबन बैंड लगा लिया है और ये आने में डर रही थी, वीडियो में नहीं आना चाह रही थी। तो फिर ये सारा आम निकल रहा है। अभी देखना हम लोग जाके प्लाट में आग जलाएंगे, आग में थोड़ा पन्ना बनाने वाले हैं क्योंकि पन्ना अच्छा लगता है। और फिर हमारे बाल बन गए हैं, थोड़ा सा सिंदूर और बिंदी लगा लूँ। और ऐसा होता है ना, मेरा सिंदूर जब बह के पूरा नोज़ तक आ जाता है, जैसे बिहार में लोग लगाते हैं नाक पे आ जाता है, उसी प्रकार से मेरा भी सिंदूर नीचे बह के आ गया था। बस इतना ही करूँगी क्योंकि गर्मी तो बहुत ज़्यादा है। उधर मम्मी के आम पूरी तरीके से लग चुके हैं और ये ये देखो इसी से उसी वाली पन्नी से पूरा ढक दिया और ये एक सुतरी जैसा था, इससे मैं जो है बांध दूंगी, बट ये इतना छोटा होता है कि बार बार निकल जाता है, इधर डालो तो उधर निकल जाता है, उधर डालो तो उधर निकल जाता है। तो फिर इसको अच्छे से बांध के इस खटोले को हम इसी तखत के नीचे रख देंगे और खटो खटोले पे जो है अब वो उस पर तखत पे जो है अभिषेक सो रहा है, उसको हटाए भी नहीं हम लोग रखने लगते हैं। ये बोरी डालेंगे, फिर एक दरी जो है इसके ऊपर डाल दी, देखिए वाइट कलर की। अब इसको इसके अंदर रखते हैं। थोड़ा सा जा रहा था, फिर आम की ऊंचाई काफ़ी ज़्यादा थी तो जा नहीं रहा था। तो मम्मी ने तखत उठाया और हमने इसको किया तो वो पीछे से फंस रहा था क्योंकि वहाँ पे आलू भी पड़े हैं तखत के नीचे। तो फिर हम दो लोग लोग उठाते हैं, फिर रुचि करती है, उसे भी फंस रहा था। और फिर ये देखिए अब हो गया है। ये कहता है मुझे उतार दो नीचे तो मैं चला जाऊँ। ये गया दूसरे कमरे में सोने लग लगता है जाकर। और अब देखो मम्मी ने इसको अंदर कर दिया और झाड़ू फंस गई थी, इसको निकाल लिया है। और अब जो है अच्छे से, और ये जो आम बचे हुए हैं इसमें तो इनका जो है बनने वाला है अचार। अचार बनने वाला है। अचार आम जो है हम लोगों ने निकाल के रखा है अचार के लिए। अभी अचार वो वाला बनेगा जो आम का अचार बनता है। और ये मैं जो है आम को साइड में रखने के बाद उधर देख, आप देख रहे होंगे कि तखत के नीचे आलू भी पड़ा हुआ है, क्योंकि आलू वगैरह होता है गांव में तो उसको तखत के नीचे इसलिए डाल देते हैं क्योंकि हवा लगती रहे तो आलू सड़े ना। और ये मैंने झाड़ू भी लगा ली है। उधर ये गाय के लिए खीरे रखे हैं अभी, गाय और पिंकी को खीरा खिलाने जाना है। तो ये देखिए झाड़ू पूरी तरीके से मेरी लग चुकी है, थोड़ा सा घर साफ लगने लगा है और इधर से रोशनी आ रही है। और इधर ये वॉश बेसिन की टैप हम बदलना चाहते हैं बट हम बदल नहीं पा रहे हैं। कोई कमेंट करके बताए कि इसको कैसे बदलें, बहुत ज़्यादा हम लोगों ने ट्राई किया है। और कूड़े को भर लेंगे। हाँ, अब हमने वाइपर में जो है पोछा करके पोछा को भी थोड़ा सा लगा लिया, जिससे कि जो है पैरों में करके नहीं अच्छे से। और वो देख रहे होंगे गड्ढा जैसा बना जिसमें आम गिरा भी, तो वो हमारे घर में गाली बनी हुई है। उसमें जो है पहले हमारे घर में दाल होती थी, मतलब हमारे वहाँ जब तो दाल हम लोग इसी में <clears throat> कूटते, क्या बोलते, कूटते ही थे शायद। और ये देखिए पोछा <clears throat> लग गया है। सिंदूर की जो लेयर बता रहे थे आप देख रहे होंगे पूरी नाक पे मेरी बह के आई है पूरा। पोछा हम इसी तरीके से लगा लेते हैं। और अब गाय के लिए खीरा काट रहे हैं, गाय को खीरा खिलाना है नमक लगा के। आज जब आम कटे तो आम का थोड़ा बहुत छिलका उसने खाया तो उसके दांत खट्टे हो गए हैं। तो चारा खा रही थी, फिर थोड़ी देर रुक रही थी, फिर चारा खा रही थी, फिर तो थोड़ी देर रुक रही थी। इधर मम्मी आती हैं तो हमसे कहती है ला तुम्हारा पोछ दे, उन्होंने पोछ दिया। और अब वो कपड़े फोल्ड करने लगती हैं, सबके ऊपर से उतार के लाई हैं। और एक खीरा को मैंने बचा लिया जो हम लोग अभी खाएंगे धुल के, उसने धुल के दे दिया। और मेरे बहुत तेज़ से भूख लगी थी तो ये खीरा हम तो गैस वीडियो के।